तो चलिए अब हम एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इस क्वेश्चन में हमें तीन अलग अलग Complex Numbers दे रखे हैं और हमें इन सभी Complex Numbers को a प्लस आयोटा बी की फॉर्म में डिनोट करना है। यानी कि हमें इन तीनों Complex Numbers में से ये बताना है कि इनका रियल पार्ट कौन सा है एंड इनका इमेजिनरी पार्ट कौन सा है। तो चलिए अब हम इसे सॉल्व करते हैं। पहला नंबर है हमारा three into seven plus seven iota plus iota into seven plus seven iota. तो जब हम इसको आगे सॉल्व करते हैं तो हमें मिलेगा फोर्टीन प्लस ट्वेंटी एट आयोटा। तो हम यहाँ से देख सकते हैं कि हमारा यह complex number a plus iota b की फॉर्म में आ गया है, जहाँ रियल पार्ट 14 होगा एंड इमेजिनरी पार्ट 28 होगा। अब इसी प्रकार हम second and third complex number को भी a प्लस आयोटा बी की फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो अब आप इस वीडियो को यहीं पॉज कीजिए एंड इन दोनों Complex Numbers को a प्लस आयोटा बी की फॉर्म में रिप्रेजेंट कीजिए, जहाँ आपको इन दोनों Complex Numbers के रियल पार्ट और इमेजिनरी पार्ट बताने हैं। तो आपने इन दोनों Complex Numbers के रियल पार्ट एंड इमेजिनरी पार्ट निकाल लिए होंगे। तो चलिए अब हम देखते हैं। सेकंड Complex नंबर है हमारा one minus iota minus minus one plus six iota, और जब हम इसे आगे सॉल्व करेंगे then we get two minus seven iota, यानी कि इसका जो रियल पार्ट है वह टू होगा and imaginary part minus seven के इक्वल होगा। यह ध्यान रखना है कि जो इमेजिनरी पार्ट है वह माइनस सेवन के इक्वल होगा, ना कि सेवन के, क्योंकि हम इस नंबर को a प्लस आयोटा बी के साथ कंपेयर कर रहे हैं। अब हम थर्ड पार्ट की बात करते हैं। थर्ड पार्ट में है आयोटा की पावर माइनस थर्टी नाइन। इसको हम लिख सकते हैं वन अपॉन आयोटा की पावर थर्टी नाइन। अब हम इस नंबर में देख सकते हैं कि जो आयोटा है वह डिनोमिनेटर में है, इसलिए हम इसे अभी a प्लस आयोटा बी की फॉर्म में कन्वर्ट नहीं कर सकते। हम किसी भी Complex नंबर को a प्लस आयोटा बी की फॉर्म में तभी रिप्रेजेंट कर सकते हैं जबकि आयोटा केवल न्यूमरेटर में दे रखा हो। अब हम आयोटा को न्यूमरेटर में कैसे लाएँगे? पहले हम आयोटा की पावर 39 को सॉल्व करते हैं। तो ये सॉल्व करना हम पहले सीख चुके हैं। तो आयोटा की पावर 39 को हम लिख सकते हैं आयोटा की power four into nine into iota cube, and iota की पावर फोर इंटू नाइन वन हो जाएगी, क्योंकि आयोटा की पावर 4 का मल्टीपल 1 के इक्वल होता है, एंड आयोटा क्यूब हमारा एज इट इज आ जाएगा, जिससे कि हमारी आयोटा की पावर 39 की वैल्यू माइनस आयोटा के इक्वल मिलेगी।
अब हम इस वाले इक्वेशन को लिख सकते हैं कि आयोटा की power minus thirty nine equal to one upon minus iota, क्योंकि हम फाइंड कर चुके हैं कि आयोटा की पावर थर्टी नाइन माइनस आयोटा के इक्वल है। अब हम यहाँ देख सकते हैं अभी भी जो आयोटा है वह डिनोमिनेटर में है, तो हम इस नंबर को अभी भी a प्लस आयोटा बी की फॉर्म में कन्वर्ट नहीं कर सकते। तो हम अब आगे क्या करेंगे, हम आयोटा का न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब आयोटा की पावर माइनस थर्टी नाइन की वैल्यू हमें आयोटा के इक्वल मिली है। तो हम कह सकते हैं कि इस नंबर में हमारा रियल पार्ट तो जीरो होगा एंड इमेजिनरी पार्ट वन के इक्वल होगा, क्योंकि यहाँ आयोटा का कोफिशिएंट वन है।